पहला वांगी आज भी थ्वाड़नालिक छोटी जी कहानी शेर करन लगां किसे शेर विच एक परवार रहन्दा सी जड़ा के बहुत ही गरीब सी एक छोटा बच्चा सी उना दा एक तीसी उना दी पंद्रा या सोला साल दी होएगी हो और एक दिन अचानक उस कार्च कमान वा दा इलाज करवार नहीं सक्रिया सी ओदी कुछ लट फैक्चर हो गई सी आले दवाले दे लोग जान्दे सी कुछ इक थोड़ी बहुत ना नू हैल्प मिली लेकिन उना दे महले ची बहुत दो चार पंच साथ कलियां चढ़के एक लेडी रेंदी सी जिसने पता लगन तो ब फिर प्रॉब्लम एही सी के रूटी कितों चल लेगी बच्चा दी फीसा कितों पर नहीं जिनने भी करदे खर्चे ने लेकिन उस लेडी ने बड़ी हिमत नाल उस कारदा सारा खर्चा चुक किया उस दा कहना सी के कोई नी एवी मेरा परवार ही है क्योंके ओ उनानू रोज कहन दी सी के देखो मेरे कोई बच्चा नहीं है ते मेरा पती शैर तो बार नौकरी करदा है ओ कदे कदे ही मेरे कार आंदा है हां लेकिन मेरे कजन मेरे माम में दे मुंडे या मेरे प्रा ओ मेरे कार आंदे रेंदेने ओना दे पतनिया आंदे रेंदी है ते मेरे कार कदे कद पूशन दी फीज देनी है ते तेरी लड़की नूँ मैं पड़ा आदया करांगी उने कहा जी बड़ी मेलवान यह तुसी पड़ा आदया करो ओ लड़की जैडी है पांचार गलीयां चाटके उस लेडी दे कर जाना शुरू हो गई ओ जैडी लेडी से उन्हों पड़ा क्ला पलाना उसने बड़ी हो दी रिस्पेक्ट करनी उसनों पड़ा अन लगी ते इसे तरह करदे करदे ओ जदों किसे बंदे ने उस लेडी देकर रहाना था ओ लेडी फेरे केंदी उन्दी सी के ए मेरा पर आया है ए मेरी पर जाही है ए मेरी पहन है वह तरह कुछ चालदा इन ओ जड़े महमान होना दे करे आंदे सी ओ अंदर ले कमरेच वड़ जांदे सी ओ ते की उन्दा सी उत लड़की नों कुछ नहीं पता ओ अपना उते पढ़दी रहेंदी सी बहुत देर मीना या डेड़ मीना इसे तरह चलदा रहा फेर एक दिन उस लेडी कोल एक बंदा आया जिनने आंदे उसनों पूरा परके जफा मारया ते हाल चाल पुछिया वो अंदर ले कमरेच चला गया कुड़ी ने फेर सवाल कीता केंदी आंटी एक होने केंदी मेरा परा आया है रिष्टे चो दूर दे रिष्टे चो मेरा परा लगदा है वो केंदी ठीक है ओ लेडी कमरेच बार नहीं आई कुड़ी सोचन लागी बार बैठी कुड़ी के आंटी बाहरी नहीं आरी ऐसा की काम है चलो जी बगएर कुछ सोचे समझी हो कमरेच दे कोल चली गई आंटी बड़ी शातर सी उसने बारी खोल रखी सी पड़दा भी परेकार रखी ऐसी तांक गई उसने लेडी नू शो नहीं होन दिता कि मैं देख लिया है ओ आंधी ता सी रोज लेकिन किते ना किते है उन्हों थोड़ी थोड़ी कबराहाट उन्दी सी के पता नहीं की है पता नहीं की होएगा लेकिन गरीब भी है उन्हों आना पेंदा सी गा चलो बहराल कुछ दिन बाद आंटी उन्हों पुछन लगए कि तू उस दिन की देख या सी की में लगगे तेनू और आंटी मेंनू कुछ नहीं लगग गया पर तुसी एक ही मतलब इस तरह कहन दी है इस तरह कली तो उस लेडी ने उस लड़की नूँ भी इस तंदेच शामल कर लिया फिर उन्हो लेकिन एक डेड महिन्य बाद कुडी दी मानुशक हो गया के कुडी दी रंगता है वो दी गालबाद तुरन दाजड़ा तरीका सारा देख्या उने भी खराब हो चुक्या है फेर उसने वोदा पिछा करना शुरू कीता ओजान दी फेर अबियसलिया कि बंदेवी कर यान उसनों पता लगया बढ़ी तहां मारके रोई कुडी नों भी कुट्या उस लेडी ने बड़ा फिर होसला रख्या गरीव लेडी ने के कोई नी उनने फिर लेडी पुलिस को जाके शिकायत कीती के जी इस तरह इस तरह मेरी लड़की दी जिंदगी बरबाद हो गई है ते इसनों जिसम फरोशी दे तंदे ला दिता गया है लेडी पुलिस ने बड़ी समझदारी ना काम लेया उनने उस जनानी नों कोई बंदा गाक पेज के भी मोटे पैसे देगा किते होर जगा बला लेया उते फिर इस तरह यहां के पुलिस ने मास्टर प्लैन बनाया कैमरे ते उदना गला गला जदो हुई यहां ते उ रंगे आती फिर ओ जनानी फड़ी गई मतलब गाले है के विश्वास अलग चीज़ है अंद विश्वास अलग चीज़ है चाहे तुसी गरीब हो चाहे अमीर हो किस तरह भी है हलात जैसे मर्जी हो उदना लड़ना चाहीद है विश्वास जुरूर करो पर किसे ते अन्ना विश्वास अंद्विश्वास कदीना करो बस इन्नी किसी ए गाल जड़ी तो अन्ना सांजी किती है खुश रहो और सतरक रहो ते देख दे रहो एवन पजाबी चैनल मैं अपने ए मोड्या थे गोड्या तो बहुत दुखी सी मेरे लगता तो ना फिरना भी एना अखो ऐसी मैं दास में दे सकता पर जातो मैंनू फीर लिफ मेरे है टाई तिन महीं ने इस्ते माल करन तो बाद गोड्य वी होके मोड्य वी होके जी तुसी भी किसे इस तरह दी बि इमारियां तक दो इलाज कर सकते हैं फीर लीफ हमेशना जाद रखो बस कुस दिना तो मैंनू बालां दी बड़ी समस्या सी मेरे बाल चड़ने शुरू हो गे सी मैंनू मेरे दोस्त ने ओयल फीर लीफ वाले दस्या मैं तेल तेनक मीने लाना अपने शर्ते प्लाई कीता है यह बिल्कुल आयुर्वेदिक तेल है यह दा कोई साइड इफेक्ट नहीं है ते मेरे बाल जड़े गंजपन पहना शुरू हो गया सी वह द्वारा आन लागे तो मैंनू था बड़ा फैदा दिता है यह तो अनू भी किसे इस तरह दी प्रॉब्लम दा सी सामना कर रहे हूं कितना किती असी अपने बाला करके शर्म फिल